प्लूट शंकरता था यानि अप उनके लिए काम करता है लेकिन जब अप उनको पता चला कि पल्लूट ड्रग्स और लड़कियों का धंदा करता है अप उनमें उसे अपनी गैंग से निगाल से तब से हम दोनों में 36 का अंकड़ा है चाहे जो भी हो जाए अप उनके जिन्दा रहते हैं वो ये काम कभी नहीं करता है ना अपनी अजब अधा अधून में जाएगे जाएंगी कर्लूनी आप इसलिए अधून के अधून उसके अधून का प्यासा है और की घुंडों तुम्हारी पापा है ना वो जिन्दगी में कभी नहीं सुदरने वाले अच्छा ममी क्या आज रात को पापा घर नहीं आए थे आते तुम्हें गुस्सा होती सुबह होते ही मुझे गाली देना शुरू कर दिया यह लो तुम लोग के नहीं जूते अब ज्यादा दिखावा म जूते हो गया तो दादा के होते टेंशन नहीं फिर दादा आ रहाँ तुम्हारे दादा की चंचे होंगे जाओ जाओ अरे यार मैं बस भी करना कितना बोलती है चुप हां आरा हूं कि यंकर के इलाके में मेरे आदमी को नहीं आनी की दंकी कैसे थी जानगवानी पड़ी आप अपने साले शंकर को तुम अभी तक यहां हो कर दृप्ट कर दो भी आप सके दो में धुञाНगल उन्य ह्प चालाँ आर दो और नदे फडिएए जह्द दो और यहां दाओ definitive लो नहीं फ्ञद् paw पार भार लो दो खरो तुम लोगों के रोने से वापस नहीं आएंगे रोने का नहीं बेटा तुम्हारे मम्मी और पापा ना बहुत अच्छे इंसान थे इसलिए भगवान जी ने उन्हें अपने पास बला लिया इसलिए रोने का नहीं चुपो जाओ बेटा रोगे तो भगवान जी नाराज हो जाएंगे अच्छा ये बताओ तुम बड़े होकर क्या बनोगे पुलिस अपने बाप के कातिलियों को पकड़ोगे न अच्छा बेटा तुम क्या बनोगी डॉक्टर शवाश सुनो विद्यसागर जी दागा ये विद्यसागर अंकल है इनके बहुत सारे कॉलेजिस हैं देखो अंकल ये लड़का पुलिस वाला और ये लड़की डॉक्टर बनना ही मांगता है आप उन खरेगा सारा कर्चा आप से बच्चे आप उन के हैं भाई अभी अभी हमें एक टिप मिली है पेटा हाँ डड़ी बदल लिया है ना आप टेंशन मत लिजिए चार गंडे मैं घर पहुंच जाऊँगा तुम अकेले हो मेरे अलो डड़ी मैं अकेला हूं बंदूख पास है पूरी भरी हुई यह रास्ते में चोकन ना रहना ड़ी आप टेंशन मत लिजिए बेफे कर रहे हैं मैं आ जाओंगा अलो पिटा कि अ कि अ कि अ कि अ कि में आज़ी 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 चोड़ दो मुझे अरे बलू तेरा बेटा तो शेर दिल हो गया है मेरे आदमी को ठोका इसने लेकिन तू ये बात कैसे भूल गया कि आज की डेट में शेर सरकस या चिडिया घर में ही सुरक्षिन तूने अपने पिंज्रे से बाहर निकाल कर बहुत बड़ी गलती की है बन्लू ये ले संकर अरे बटूर मार अरे ज्यादा तक्लीफ नहीं होगी तूकर नहीं चोड़े के संकर हाह हुआ है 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 हुआ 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 है यह आप क्या कर रहे हैं आपके इकलौते बेटे को शंकर ने माल डाना और आप यहां लकडिया काट रहे हैं हम इन ही हाथों से उकर शादी करवाना चाहते थे पर आइसन हुआ नहीं कम से कम इन लकडियों से उकर किर्या करम तो करेंगे सबसे पहले तो शंकर को टपकाएंगी यह तो भूद आसान है उभी हमरे बिटवा जैसन ही सोचाएगा मौत से मिलत शांती आराम अब हम उकरा के उतना ही तकलीव देंगे जितना हम को हो रहा है उसे तडपा तडपा कर जिन्दा रखेंगे जैसे तडपाएंगे उसकी कोई आलाद तो है नहीं है वो आपन वहिंद के लिए आपन आउलाद नहीं होने दिया है वहिंद ओकर जिंदगी है हिम्मत कैसे हुई तुम्हारी हां मुझी यहां लाकर तुम्हें बहुत बड़ी गल्ती के मैं बॉल देती हूं यह सुनाई दिया मैं कहते हूं जहां से मुझे लाए हो मुझे वही पर वापस बेज़ दो नबच गए तुम मुझे अची तरह से जानते नहीं तुम्हें अपने कॉलेज की क्रिकेट तीम की कैप्टन हूं मैं बैट से चक्के चौके मारूगी की सिंदगी बरना पॉट्टी कर पाऊगे ना सुसु एई टम्स भी छील डालूंगे मैं तुम्हारे बापी सा पीस को मुझे नहीं पीना चिला चिला के ठक गई होगी यह पूरा गटक जा फिर और चिलाने की ताकत आजाएगी तुछ में आरे गोलुकोस डाल के लाया है ना मेरी ट्राजडी में आपको कॉमेडी सुझ रही है अपने आदमियों से कहें कि मुझे वापस मुंबई छोड़ कर आए अभी और इसी वक्ता होगा जल्दी पूजा टेंशन कभी लेने का नहीं सिर्फ देने का पूजा तेरे लिए क्या अच्छा है तेरे भाई को पता है आपको क्या पता कि अच्छा क्या है मेरे फाइनल इक्जाम को दो महीने बचे है अभी तत मेरा आदा सिलेबस भी खतम नहीं हुआ ये सिलेबस क्या होता है अरे समझाकर अपने शिला के बस के बारे में बॉल रहे हैं शिट अ उलिटरेट कॉनल आता हू सबरदस्त इंगलिश बोल रहें आप उनकी पू आप उनके धंदे में आप उनके दोस्त कम दुश्मन जादा हैं और वो दुश्मन बदला लेने के लिए आप उनके परिवार पर विवार कर सकते हैं यह ले बगड़ तू आगे पढ़े या छोड़ दे इससे अप उनको कोई फरक नहीं पढ़ता वैसे अगर तू चाहे तो अपने परिक्षा यहीं से सकती है सुलियाना यहीं फाइनल ठेखाअ भावी यहां यहां प्ने की बात करे यह और यह फाइनल जो छल दिये एक बार तेरे भाईया ने फाइनल कर दिया, फिर तो वो मेरे ससुर्जी की भी नहीं सुनते हाँ, फाइनल और अगर कोई मुझे भगा कर ले गया, तब आप क्या करेंगे, बोलिए तुझे भगाने वाले की अभी तक एंट्री नहीं हुई पुलिस को देखते ही, गुंडों को तो भागते देखा है, पर यहां ये उल्टी गंगा क्यों बह रही है चलिए थोड़ा रिवाइंड करके देखते हैं मात्रे साब, अगर आप इस जमीन के साथ आसपास की जगा भी खरी देंगे, तो आपके कारूबार की तो निकल पड़ेगी हाँ, देखा मैने, कमाल की है एकदम धासू तुमारे साब कब आएंगे? अरे साब की फिकर मत कीजिए अरे मुझे उनकी फिकर नहीं है, मुझे पुलिस डिपार्टमेंट पर दया आ रही है, तुमको पकार देने के लिए ये जमीन पेश्टी पढ़ रही है मात्रे साब आपको तो सब पता है, सारा पैसा गुंडों को पकड़ने में चले आता है में भी तो पकार में चले है साब आगे टोपी करने सालाम साब सार ये है हमारे मात्रे साब जोल वाली प्रॉबर्टी खरीदने में नमबर वन और ये हैं एसीपी सार, मिस्टर बलू सुन्दरम फ्रमचे नहीं कमाल है, तुम्हारे एसीपी तो बहुत जवार है को क्या लोग बुड़ा पे में एसीपी बनते हैं और ये तो हीरो की तरह डायलोग भी बारते हैं बना हीरो ही था, पुलिस में तुम लोगों की वज़े से आ गया ये क्या कहरे हैं सर्ब, मैं तो बस ये सर्कारी जमीन खरीद दे आ आयाigu सरकार ने सिर्फ 6 अकर बेशने को बोला है ताकि दो मेने का पगार दे सब को च्यकर?! लेकिन तुमने तो सिर्फ 5 अकर की भाद की था अकर बछ़गो गयी 4,000,000 से 1 Kauni मैं कमने ही करूँगा कमहाल है मैं तो जिखा कि 5,000,000 दे रहा। जा कह रहे है मात्री साप 5,000,000 ? नहीं समझते हो क्या 1,000,000 के हिसाब से 5,000,000 का 5,000,000 मेरा मतलब कि एक-गर का 4,000,000 एक-गर का 4,000,000 मतलब तुमारे मतलब 20,000,000 ने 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 उजे मेरा बैक दो ने तुम लोग जाकर अपना दिमाग ठीक करा हूं मैं चला रुके अरे इसको पांच लाका बिल दे देना तुम कंट्रोल लुमा कर जमीन के पेपर ले जाना कमाले मिस्ट्र तिवारी आज से यह जमीन मेरी हो गई क्यों ठीक है ना आप यह तुमाले साथ यह बोर्ड उखाड सकता हूं जमीन तेरी बोर्ड तेरा जब चाहे उखाड ले दूध वाली चाहे का पुराना इसाब चुकता मनाई के उपर मनाई मारना ए रगू यह पैसे लेकर जा और बहन के शादी करा है यह पैसे तेरे यह यह रहे तरे बाप की जमीन सिर्फ दस जार देकर हड़ लिजी थी ना उसने इसलिए हमने हिसाब बराबर कर दिया Mr. Ballu Tiwari, तु हीरो बनने आया था न, अच्टिंग अच्छी करता है, पर तुने मेरे को बेफकू बनाया, वोड उखारदी को गया, तु कान के डीचे बजाया, अगर तु हीरो बनेगा तु मैं विल्म बन जाऊंगा, दिखाऊं क्या? रगु, तु ये बैग लेकर पीछे के रासे से जल्दी निकल जहाँ, बल्लू Tiwari नकली हो सकता है, उसकी ये वर्दी नकली हो सकती है, लेकिन ये बंदूक नकली नहीं है, खूपड़ी उड़ा दूँगा, ये निकला के रहे वो? वो तो कभी का निकल गया? ये लोग तो उस तरह भाग्जा है, एक-एको अच्छे से धोना, साबून के साथ, तयार, कैसे तयार? तयार, क्या तयार, तयार, अब ये भागने के लिए तयार, अग ए मैं आए जो और जबादा दो ही जरे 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 एक जड़ी जरे प्रेंग जरे जड़ी जरब जरे जरे इसन देना बट गृुद जरे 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 कि देखो तुमने मेरे दोस्त को धोका दिया हमने तुम्हें दोका दिया हिसा पराबर अब हमें जाने दो जाएगा कहां मुझसे बचकर टाथ हिसे दुमारे हो ना करें तुमारी हडी पसली तोड देगा मुझसे नहीं तोड़ेगा डैलाग मरुप्रूप्र पिर धे रहेंगे आएएएएएएएएएएएएए पीसुए औरियो पड़े अआँछ इपन्जों परीपरेगा आऊणाणाद पंबूल मैं आऊओ अब भागते हैं अगनेगा टाइम थायार! भरकावा देओ! आगनेगा देओ! वाले संटरे मत किलो! ने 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 बाल दाला! आपना हो जोगवे! देखो! तुमने मेरे दोस्त को धोका दिया! हमने तुमें धोका दिया! हिसाब बराबर! अब हमें जाने दो! जाएगा कहां मुझसे बचकर! पहले मैं अपने खाली दिमाग का इस्तमाल करता हूं! अगर वो काम न करें! वो तुम्हारी हडडी पसली तोड़ देगा! मुझसे नहीं तोड़ेगा डायलोग मार रहा है! वेल! रूप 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 रूप! अब भागते हैं टाइम हो गया है नहीं से सर आपने मुझे बुला है आओ नरान बैठो यह लॉक अपके अंदर तुम्हारा यह बेटा यह न妈 अरे तुम जा कहा रहे हो यह बेटा नहीं कोई क्रिमिनल है अगर यह बाद तो चल Ms. ऐसी चल वाले अपके कहने पर मैं इस आखरी बार साइंग कर रहा हूँ खाले बेटा मेरा बाप इतना सडू क्यों है फोशिश की हीरो बनने की और बन गये स्पॉट बॉइश बन जाते मैं भी अभी शेक बच्चन और रनवीर की तरह फेमस हो जाता मा थोड़ा छोटी को भी दो ना मा अभी तो पेड़ भर गया आदे घंटे बाद हम दोनों को पकोड़े खिलाना अरे खाने पीने के लावा तुम दोनों कुछ सूचता है कि नहीं दिन भर यह नलाए खाते रहता है और तुम हो के इसे खिलाती रहती हो नजर मत लगाओ अभी-भी मेरा बेटा जेल से आया है इसे सत्य ग्रेमें गया था चीटिंग के केस में अंदर गया था यह दूर तक भलाय का कोई काम किया जानते हो इसने अगर चोरी की है तो अपने दोस्त की बेहन की शादी के कल यह अपनी बहन के शादी के लिए किसी का खुन कर देगा डाड़ी अगर एक फिर्म का हिरो ऐसा करेगा तो आप तालिया बजाएंगे मेरा भाईया फिर्म का नहीं घर का हिरो तो यह है राजू इदरा जल्दी सामान ले किया अब तुछ दिनों पहले कुछ यह मांगा था यह ले जींग्स और यह जूटे यह ट्रैक्सूट और यह लेडिस वाट थैंक्यू डैडी थैंक्स मत बोल मेरे शेर यह सब मेरे तेरे पैसों सही खरीदा है इसके पैसे है भागवान इसे नौकरी मिल गाई है यह अशी एद्वास बशापिंग की है नौकरी किसी बड़ी वो तुझे खुद लेने आ जाएंगे तू बस एक काम कर यह पैसे रख और आखरी बार अपने सारे दोस्तों के साथ दिल खोल कर पाटी कर आखरी बार पाटी पता नहीं तू जिन्दा रहेगा भी या नहीं उन्ने दर तुझे से टुच्च्यों के लिए माफी मागने के दुकान नहीं खुल रख किया गुर रहा है बेरा बाप लगता है क्या ने ने सर मैं तो इसको जानता है मैं तो बटले नारायन का बेटा हूँ आप बटला बेटा खंबा खाता क्या रहे तू वो क्या है ना सर मेरी हाइट अपने मामा जैसी है तेरे बाप ने तो बताया कि तो बहुत ही लुच्चा कमीना अवारा बदमाश है सच है नहीं सर तू सुद्रेगा या उसकी तरह पि अबें मास्टर कुड़ मारिश काम करेगा निरा नाम कृष्णा राश्म भाई अपने तेरे खान तो क्या तो क्या तो क्या सचादी करोगे एक मौका दे दो भाया जी मौका सिर्फेगा ही बार दिया जाता है अब बहुत ज़्यादा हो रहा है उपकोप मारना होगा बचाएंगे केसे आगे रस्ता जामें अरे एक लाख रुपया लेकर भी ऐसी बाते कर रहा है उत्थू आ गर्दन में दर्द हो रहा है थूक भी नहीं पा रहा साले ने मुर्गी समझ कर गर्दन मरोड़ी है सच कहता हूं इतनी मौत देखी पर ऐसी मौत आज तक नहीं देखी आपने कार्पोरेटर बना दिया वरना मैं खुद जाकर घुसेर देता हूं से उमा कहां है ना ना इतनी छोड़ी बात के लिए उमा कि उमा कह है यह तेरे को साब बुला रहे है अंदर को अ सेटी नहीं है वह जो आपको मैंने बोला था यह से ले जाकर रूम दिखा दे और युनिफॉर्म भी देजना है यह उद्वर को क्या दिख रहे हैं अंदर को आ देख पगले इधर को सोना उदर को नहाना अब रेडियो के नि अंकल एक मिनिट इस बुढ़े की खातिरदरी क्यों हो रही है यह यहां के हैज है शंकर दादा के ताओ जी है मुझे तो किसी काम का नहीं लगता कौन सा है देरी बूल शंकर दादा को पता चल गया ना तो तेरा राशन कार से नाम कड़ जाएगा अपनी जवाली में इस ब कानपूर में हरताल है क्या इसलिए तो पक्या को रामलाल बनाके रखाए आपको पीने को पानी चाहिए लेकर आता हूं तू क्या चाता है हम तेरा पकड़े पैर जुक कर ले तुझसे आशिर्वाद रोज यहां सजधच कर चकाचक होकर बैढ़ जाता है क्या किसी आंटी क को पटाना है शकल तेरी भैसे जैसी कम से कम एक्स्प्रेशन तो इंसानों जैसे दे ओ यह तो रो देगा अंकल समझा रहने दो ना क्यों तुम ताओ जी की इस तरह से बजा रहे हो अरे इस बज़े हुए कि और कितनी बजाओंगा भटावा ढोलो चुका है क्यों रहे नमस अच्छा वो कुट्टे जैसा वफादार है क्या मैं कुट्टे का पट्टा पहन लूँ और तुम हिलाते विए तुम्हारे आगे पीछ से घूम हूँ है ना यह यह अब यह बोरी अकाउंट सेक्शन में देख या ठीके भाई अब कौन पिलाएगा पचास पेटी यह देख एक और गुणी तुछे पता है नाओं को एक धंनता नीमिलता या मिलती इना लेकिन तुझे पता है अचकल मेंगाई किती बढ़का ही है बीने कमांदे हो गये क्यों रहे अंकल मुझे पीच में मत कशिटे हो मैंगाय के साथ तेरी आवाज भी बढ़ती जा रही है लगता है तेरा इलाज कर तुझे चो करना एक का लेकिन मैं नहीं किनूंगा अंकल आप भी मत किनना मुझे पीच में मत चालो यह मास्टर तूने ही इसको भड़का है ना अब सिर पटक के मेरे सामने नाटक कर रहा है अभी शिकायत करता हूँ तेरी दादा क्या रहे लंबू पैसा किनने से मना किया तो हां सर अभी बोलो ना अंकल मुझे कुछ नहीं बोला है तुम ही बोलो दादा पता है यह मास्टर इन लोग को चड़ा रहा है शंकर दादा से जूड बोला तो आज के बाद बोलने लाइक नहीं रहेगा तू क्यों सुदरने का प्लान कैंसिल किया क्या नहीं दादा आप हमारी मजबूरी भी तो समझे आखिर बैचारा एक इंसान दिन में कितने नोट गिन सकता है कितने लोग ऐसे हैं जो दिन में एक बंडल भी नहीं किन पाते हैं ना अंकल हला कि अब मेरी बात सबसे हटके है एक सेकेंड दादा अं पीप ब्रेव देट सब्लू ए लंबू ये सफिड डबा क्या है रहे दादा इसी को कहते है काउंटिंग मशीन सो नोट तीस सेकेंड में गिनती है एक मिनिट में बीस हजार और एक घंटे में बीस लाग आराम से गिन लेती है ऐसा क्या चलती कैसे आसान है ये नोट उठाय यह रखा और मशीन अपना काम अपने आप करेगी आप लिकर सकते हो तो मस्त है बाई यह दो और मगालु अपने आपकी मरसी दा लगूष केज़िए असको जल्दी के है चलो एचलते रहां देखो ना कितनी है वहाह जाने से अच्छ तो यह इंतिजार करते हैं तुम्हा तुम्हारा दिमाग चलता है तुम्हारा भी चलने लगेगा अंकल वेसे अच्छा चुना लगा शेंकरता नागा प्लेट खाने के लिए तिरको बजाने के लिनी समझा अब मुझे संगीत बहुत पसंद है मिले सूर मेरा तुमारा तो ससूर बने हमारा सूर की नदिया हर गटर से बहते नाले से जाकर मिले कैसन लगा उलकल मुझे नहीं बनकर खाना का खाट थे और आपने कुछ बोला नहीं आपके सामने मेरी इंसल्ट की या बोलता तुम्हारे हरकती ऐसी थी किस ने कहा था तुम्हें बजाने को अरे पर मैंने क्या क्या उसने भी तो बजाए थी कुछ भूख लगी है मेरे भाई अरे आप अरे आप कौन साथ गाना है जो इतने मज़ी ले रहों सेक्सी गाना है बाई अच्छा मज़ी लेने का दिल हमारा भी करता है आएगा तेरा भी नमबर आएगा ऐसे क्या तो पहले तू मिंजा कर लो अभी नहीं आप मेरे घर आईये बाद में अदलाबद्ली कर लेंगे साथ काम कर रहे अदलाबंदी करने का मोगा तो मिलता रहेगा तेरी तो मेरे देखो में बुजर्गू ऐसी भाश्यकस तमल मत करो क्या करेगा तू मेरे दादा जी और गार्णी जी आज़ादी की लड़ाई की तू मैं एक हाथ पड़ेगा ना बत्ती सी बाहर आजाएगी तुमारा दोस्त गोटियां खेलते रहते हो पकड़ा-पकड़ी खेलते रहते हो अब ही दीखाता हूं तुमको क्या वक्या आप क्या वड़ा है और ओफिस में काम धनला नहीं है दादा ऐसा मत बोलो शंकर दादा खड़े हैं शंकर दादा मैं कंप्यूटर के लिए नहीं बोल रहा है यह अंसां से ही होती है पर कंप्यूटर कभी गलत नहीं हो सकता तो मेरे भाशन का निचोड़ यह है अगला हफता कब लेने आएगा दस दिन में दादा दादा द्रस तो याद रहेगा ना रहेगा शंकर दादा दादा नहीं दादा अगर एसी नहीं लगाएंगे तो एंग हो जाएगा यह मतलब बंद जाएगा जैसे हमारे लिए खाना जरूरी है वैसे कंप्यूटर के लिए एसी जरूरी है जी दादा पंगा नहीं चलेगा कितना बंगता है कमरा बढ़ा है और लोग भी बास मारते है ची ची इसलिए मैं से दो टन के दो एसी से काम चला लूँगा चलो आभी सब लोग एसी में बैट के कंप्यूटर सीखने का चंकर दादा इंड कंपनी कैसा लगा लंबू काफी होश्यार है रहे लेकिन ये फुगगा काई कोड़ाया कैसी बते कर रहे हैं पूरे शेर को मालूम होना चाहिना कि आपका इलाका है ए पक्या दादा अभी कितना देते रहे इसको मेरी हजार बढाने वाले थे आपने इस खाने के लिए हैं अगे ये मिल जाए तो लाइफ सेट हो जाए अपनी बबलू कौन है ये अंजलीना जोली होलिवूड की हिरोईन वही की हो सकती है वह उपर वाली भी ऐसी दिखती है कि तुमें इतना जटका क्यों लगा मुझे उसकी बारे में कोई बात नहीं करनी तुम क्या ये लोट कराएगा हुआ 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 है हुआ हुआ इसके साथ एक बार डिसको जाना है इधर सुनों मुझे बुलाया मेरी नज़र रहेगी तुम पर ओके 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 डबल ओके जैसा ये दिखता है वैसा लगता तो नहीं नो डाउट ये जोला रहे है हाँ आज तो पसी ना नेखा हवा क्यों टाइट है तेरी? मुझे भी खुश पताएगा क्या बताओं अंकल जी मैने तो सोचा था शंकर दादा की बहन कोई आंटी टाइप होगी लेकिन इसने तो मेरी घंटी बजा दी किसी को पता चला तो तेरी बज जाएगी उनके बजाने से पहले मैं बजा दूँगा फोन की घंटी दिखाता हूं कैसे अबे पता फेग ना एलो राजो एक लड़की मुझ पर फिदा हो गई है काउनसी लड़की वही शंकर दादा की बहन इस समय मत पढ़ अंकल आवाज बदल कर क्यों बात कर रहे हो आवाज नहीं बदली बदली है तो तुम्हारी किस्मत मैं तुम पर फिदाज रहो चुकी हूं चीची आपका टेस्स इतना खराब थोड़ी है जो आप मेरे पर फिदा होंगी मुझे तो तुमसे अच्छे लड़का मिल ही नहीं सकता अच्छा ऐसा हो सकता है अंकल भी यह ही कह रहे थे नाटक मत करो मुझे पता था कि तुम सर्फ दिखते सीधे हो मैंने तुम्हारी सारी बाते फोन में रिकॉर्ड कर ली है वीडियो भी बनाया है टिकनोलोजी को यूज करना मैं भी जानती हूँ अच्छी तरह से अगर ये वीडियो मैंने अपने भया को दिखाया तो क्या होगा मेरी आपसे तो क्या किसी से भी शादी नहीं होगी पर अब मैं क्या करूँ क्रिष्णा थेटर में मुझे फणा मूवी देखनी है टिकेट नहीं मिलेगी फिल्म हावसूल जा रही है वो तुम्हारी प्राब्लम है मुझे नहीं पता तुम क्या करोगे पर तुम मुझे वो फिल्म दिखाने ले जाओगे और किसी को यह पता नहीं चलना चाहिए नहीं तो मैं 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 समझ गया मैं मैं चुगार कर लूँगा टिकेट का बंदवस हो जाएगा आप जाहिए आप जाहिए नहां लीजिए फिर एक बार नहां लीजिए सब के सामने उसे कैसे लेके जाओगे आप वैए तो सोच्छे रहां आप वैए दो लूँ अभाई तरह कि संबल कर जाना जंग ली कुटे घुम रहा बाहर जल्दी आना जल्दी आओ किसी ने साथ में देख लिया तो चमडी उतर जाएगी तो क्या देख रहा है जल्दी चला चल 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 जड़ा दॉट अपन लड़की के साथ पहली बार जा रहा है गुंटा हाटा ना है समझ गया समझ गया शर्म आ रही है तो कौन से फिल्म जाना है पना वह लेटेस्ट फिल्म असल में रोमेंटिक फिल्म देख के कुछ कुछ होता है पास बैटना मैं जंगली कुट्था थोड़े ही हूं जो काट लूंगा वो लेक दो कुट्था आउट वॉलेक दो कुट्था आउट जल्वे मीटर के पास माचे इसकी तीली जला होगा ठीक से देख इतना हुआ रहे 50 रुपे पचास रुपे तेरा मीटर तीरी आटोसे मैं वेवकूफ दिखता हूं क्या है एक पचास मंगता है या लगता है पैसे जाड़ पे उकते देखो मालती है मालती भाई ए छोड़ रहे है मालती मालती पोड़ दूंगा सले चल निकाल यहां से वालती मालती कि अ कि अ एक हूसर तुम्हें हसन नहीं आता क्या आता है तुह हसो ना तुम्हारे भाई को पता चल गया तो पता है हमारा क्लामेक्स क्या होगा तुम्हारा दी एंड मुझे कुछ खिलाओंगे नहीं किया पैसे तो दो मैं कोई पर्स या बैग लाई हूं क्या जाओ जाकर लेकर आओ मत अभी लाता हूं कहां फुज़ गया क्या माले बार प्रीए क्या इसर बबलू यह माल क्या होता है माल तो बहुत टाइब क्यों होते हैं कमाल धमाल हमाल रुमाल जुमाल अरे वह सब नहीं यह पीछे वाले मुझे माल के रहे थे यह तो बड़ा गुलमाल है उन्हें बोलने तो आप ध्यान मत दो मैंडम क्या मतलब बात में समझा दूंगा फिल्म देखिये ना माल का मतलब वो आपको धंदे वाली कह रहे हैं जाओ उन्हें जाकर सबक सिखा कर आओ छोड़िये ना उन्हें अपने करमों की सजा मिल जाएगी मेरी बात नहीं मानी तो भाया को बोल दूगी मैडम जरा पीछे मुड़कर देखे हो बहुत सारे हैं तुम नहीं जाते तो मैं ही जाती हूँ मैं जाता हूं, आप बैठी ही, मैं जाता हूं ये नौरी पड़ेगी मुझे पर भारी क्या भे एरो बनते हैं? ए एरो निकल नहीं तो मार खाएगा देखो भाई शंकर भाई का नाम सुना है हाँ, शंकर भाई ये उसी भाई की बहन है रुको रुको लुपो, पेंसे से मेरा मेरा मुझत रहा है लानी मालती कहां चली गई, क्या-क्या सोचा था मैं बेबी तुम अभी इतनी रात को कहां से आ रही हो मैं वो फिल्म देकर आ रही हूं क्या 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 फिल्म देकर मैं अभी दादा को बताता हूं मैं भी बता दूंगी क्या बताओगी कि तुम ही मुझे आटो में ले गए थे और पास आओ मैं जक्तिकुता थोड़े बात याद रखना शंकर दादा की बहन एक फिल्म भी नहीं देख सकती, हुआ सएड इंकम टैक्स देपार्टमेंट के लिए हैरानी की बात है मश्यूर शंकर दादा के घर से मिले तो सिर्फ छे अजार रुपए यकीन नहीं होता है यह पैसा गया तो किदर दादा मुझे कुछ नहीं पता मैंने कली उसे पचास लाग दिये थे और उसे समालने को कहा था सबसे आखिरिम वही गया था पैसे तो पैसे हमें एकाउंट्स के रिजिस्टर तक नहीं मिल रहे हैं पहले उसको भगा दिया आप दादा के सामझे ना तक कर रहा है तो मैंने आपका खाना खाया दा पेड भर के जक्या जी दादा पबलू के घर जा वो उदर ना मिले तो उसकी मा या बाप किसी को भी उठा कर ला गुद मॉर्निंग दादा किदर है आप उनका पैसा है इए इदर है यारे मेरे साथ ही तीन पांच कर रहा है मैंने ऐसा कुछ नहीं किया अंकल से पूछी है फाइसा किदर है वो क्या है आइसा किदर गया दादा मेरी बातो सुनी किया ऐं पाइसा लेकरा डदा बाइसा लेकरा हुआ णूँआ हूँँआ हहां पूरे 50 लाग जो आपने सोचा कि चोरी हो गए अकाउंस मैंने फ्लॉपी में कॉपी करके सारी फाइल्स जला दी, पता है क्यों? आप समझते नहीं, ये सब ब्लैक मनी है, इंकम टेक्स की रेड होने पर बहुत प्रॉब्लम आ सकती है आपके पैसे चोरी करके नाहीं मुझे वन रूम किचन करीदना है नाहीं स्कूटर, खाने के वांदे हैं लेकिन आपके लिए जान दे दूंदा आप उनको इजट प्यारी है, अब उन गुस्ते में तेरे को कुछ ज्यादा ही सुना डाला कोई बात नहीं दादा, आपके सुनने के लिए तो पगार मिलती है अभी इसको कित्ता दे तेरे पक्या समझ गया, इसका पगार और दो अजार बढ़ाना है ना? दोजार नहीं, चार्ट मुझ खुलाना तो खुसेड दूँगा सुपर, इसको कहते है, अकल लगाओ ज्यादा कुराट्स, सिर्थ थैंक्स से काम नहीं चलेगा, तुम्हें मुझे बाहर लंच के लिए ले जाना पड़ेगा, ओके? प्लान काके मुझे बता देना, मैं रेडी हो जाऊंगी नहीं ले जाऊंगा मैं क्या कहा? नहीं ले जाऊंगे? नहीं तुम्हें क्या लगता है, कि तुम मेरी कोई बात नहीं मानोगे, तो मैं चुपचा बैठी रहूंगी? मैं सीधा जाकर वो वीडियो पर भाया को दिखा दूगी, फिर देखना तुम तो दिखा दो ना, इतनी बार धंकी तोगी, एक बार गलती से मिस्चे क्या हो गई, उसके लिए रोज टॉर्चर करोगी तुमसे अच्छा तो तुमारा भाई है, एक बार मी वन टू का फोर कर देगा, तुमारी तरह रोज सर नहीं खाएगा, जाओ यहांसे फना क्या दिखा दी, मुझे फना करने चली अरे अरे अरे, उसका दिल तूड़ दिया तुमने, अगर उसने डादा को बता दिया तो क्या वो भाई को बता देगी? और ने तो क्या, कोई भी भाई बहन को रोता नहीं देख सकता, कोई समझा ओ इसे यह मैंने क्या कर दिया? गुस्से में आकर मैंने कुछ ज़्यादा ही बोल दिया वो तो है, लेकिन अब पस्ता का कुछ फाइदा नहीं होने वाला अब तो शायद उपर वाला ही तुमें बचा सके मुझे मुलका शट्रम बंद रखना चाहिए था अब क्या होगा मेरा उनके शरीर में ग्लूकोस कम हो गया है मैंने इंजेक्शन दे दिया लेकिन आप उनके खाने पीने पर ध्यान दीजिए चाल कट इधर से उन्हें कुछ खिलाईए मैं चलता हूं क्या है बिटाई सब तेरे को नहीं बताना है तो मत बता लेकिन नाश्ता तो कर ले मुझे नहीं खाना नहीं खाएगी तो क्या होगा पता है मैं मर जाओंगी यहीं ना मर जाएगी फिर आप उन जिन्दा रहेगा क्या आपने का घर से बाहर मत जाओ मैं नहीं जाती जील मे किसी कैदी की तरह रह रही हूं किसी से मिल नहीं सकती किसी से बात तक नहीं कर सकती तकलिया पूजा जो भी पूछते उसका जवाब नहीं देता समझ में नहीं आता दा ये लोग मैं जो कहते हूं इन्हें समझ में नहीं आता और इनकी बाते मुझे समझ में नहीं आती बर्ग तुम लोग को दिमाग खराब हो गया है या कड़ा गई है अगल समझ रखाए मेरे को मालूम नहीं पड़ेगा क्या मैंने कुछ नहीं किया दो मेरी भेएंग पूजा को जानता एक तरह वीर यहां मं ने अपनी बेहन को सुन छैप करके 예 बढ़ों किसंव mejorar और आभा शनफ को जाने को बोला तेरे को नहीं तो ταव आपने च्छाटे के बाल कारे को झखा़ तो divulo तो बोलिये? आज से ओफिस के साथ साथ पुजा का ख्याल रखने की जिम्मेधारी भी तेरी? जरूर दादा ये जंगली लोक के इंग्लीज नहीं आती ना इसलिए पुजा को बहुत तकलिफ होती है है सही है दादा क्या सही है? आप जो भी बुले वो सब सही है अच्छा तेरे को इंगलिज आती है आप से भी आती है चल बेरे सामने पूजा से बात करके दिखा है एलो ए शुरूपर एलो हेलो थैंक्स for not telling anything I'll never tell him anything about it अरे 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 क्या जवरदस्त इंगलिज बोलते तुम तोनों आप उन्खुस हो क्या अच्छ सांगली के अमले आपको मिलने को आए कौन सा हारा हुआ या जीता हुआ हारा हुआ खड़ा करके रहा थीक है दादा एई दादा देग अप उनको नहीं बता तो आप उनकी बैन क को इंगलिश में क्या बोलेगा पर उसके खाने और मूड का पूरा ध्यान रखना जी नहीं तो समझा ना मैं उसको खुश देखना चाहते हैं जी चल अपनों टेंशन टेकिंग मेरी इतनी छोटी बात का तुम बुरा मानोगी सोचा नहीं था मेरे लिए एक छोटी सी बात इन लोगों ने मेरा कॉलेज जाना बंद करवा दिया इन सभी जानवरों के बीच में एक तुम ही इनसान दिखे तुम्हारी शरारतों में तुम्हारी समझदारी नजर आई शायद इसी वज़े से मैंने तुमसे दोस्ती करनी चाही मैं अकेली ही तुम्हारे साथ फिल्म द पेट पुजा कर लो फ्रेंज फ्रेंज पाल्दी पाल्दी ऊपर आओ और जट्री लेकर जाओ मामा यह पुजा डैड़ी चुटकी जान के कप्ड़े चेंज करवा जब कर दुमस्ता कर दो झाल्दी तुमस्ता है कर दो कर दो गाने के चकर में बहुत देर हो गई चुटकी इधर कपड़े चेंज करवा पुझा चलो जल्दी नाराएंड कैसा है तू बस आपकी क्रिपा है आप हो गया ने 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 आपको यह पताने आया था दादा मैंने उसे यहां सुधरने के लिए भेजा था और वो तो एक लड़की को लेकर घुम में लगा है उसे घर पे भी लेकर आया था घर पे लाया है भाया मेरे रूम का एसी बंद हो गया पक्या आधा बैन के कमरे का इसी खराब हो गया है मैकैनिक बुला जल्दी दी अच्छा नारायन तुम किसी लड़की के बारे में बता रहे थे ना अकला क्यों रहा हो लड़की में कोई कमी है क्या नादा क्या है कि मेरा बेटा नादान है इसनी आप ये बात जाने दीजे क बाए को जाने दो मेरी किसमत है अजिए दा तो आ रहा है आप उसकार के दिटीए लिए किसम जाएगी इस अब अलत है अब दा यह सुधने का यह बत बोले आप क्या उससे धरते हो देख नहीं जाना किसा सब लोगे मा मेंटे में आई आज बाई आज बाई आए सब आए लागो गुड मॉनिंग दाथा क्या अलंबू काम पर क्यों नहीं आया सच बोलू यहां जूट जूट बोला तो जुबान काट लूँगा पिताजी की तबे ठीक नह तेरे बाप की उसे क्या हुआ एक प्रॉब्लम हो तो बताओ ना लिस्ट बहुत लंबी है उनके लिवर में फिवर हो चुका है लिवर में हाँ देसी दारू की वज़ा से तेरा बाप दारू भी था है सूरज उपते ही शुरू हो जाते हैं उनकी दोनों किड्निया भी खरा रहा है उनके बहरे कानों तक आपके आवाज नहीं पहुंचेगी चिलाने से कोई फाइदा में मर्दूत मैं दुनिया छोड़ने वाला हूं अगर मैंने सच बोल दियना तो तुझे दुनिया थोड़नी पड़ेगी सच ना रहा है कुछ नहीं दादा वो लड़की जिसके स अपने बाप को बेवड़ा बना कर मस्त कानी बनाई रे तो उने बटले का पसीना निकल गया हाँ लड़की लड़की सुन्दर है क्या है संदर नहीं अटी सुन्दर कि यार विए प्यार गया पता हूं और लड़की क्या बूलती है मुही कहला यह सब तेरे बसकी प्ले बता जरा उसे देखते ही मुझे लंबो तो पागल हो गया भाई प्यार में काम पर दियान देना पगार नहीं मेरेगे तो घुमाएगा कैसे उसको और कितना लाखे दू लगता है तो इसके बारे बात कर रहा था वहाँ कुल तो यहां से दो कि बदीधा को घर लाया था पूजा पूजा इसके अंतिम संस्कार की बूजा पता है वह कौन है वह शंकर दादा की बहन है तुम लोगों को मेरी बात समझनी आई सुवा सुवा भांग चला रखी है ये शंकर दादा की बहन से प्यार करता है उसकी बहन है नहीं वह पूरे परिवार की चिता जलाकर रखदेगा अब दरना बंद करो शुक्रवार के दिन शुप-शुप बोलो मेरी बात मानो शंकर दा गले जी बना तूंगी बेटा रोज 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 दाल चावल खाका के बोर हो गये हैं तेरे लिए मैं किट्नी भी बनाऊंगी सुनिए आप बाजार से सामानी बाजार क्यों जा रहा है मेरे पास सब कुछ है जो तुझे चाहिए कात के खा ले मेरे गले में दर्द है कि मैं स हुआ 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 है हुआ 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 प्रॉब झाल अब उनने बेहन को मंदिर ले जाने का प्रोग्राम एकदम अचानक किया, फिर भी उसको पता चल गया और उसने हमला करवाया बेहन को लेकर मैं और रिक्स नहीं ले सकता, कुछ तो सुच नहीं होगा देखो कैसे आवाज आ रही है, इसका मतलब तुम्हें नजर लगी है कैसी बात करी हो भाबी, आग में नमक डालोगी तो ऐसी आवाज आएगी आरे तुने साइंस पड़ा है, उसने किदर पड़ा वो बात तो ठीक है, हमें अब और देर नहीं करनी चाहिए पूजा को मंदिर ले जाकर, इसके लिए पूजा करवानी चाहिए कोई किदर भी नहीं जाएगा, ये सीधा अमरीका जाएगी अमेरिका में क्या है? इधर है बताता हूँ, पूजा, तुझे रामु चाचा याद है जो बच्पन में हमारे घर में काम करते थे? ठीक से कुछ याद नहीं है तु उस समय बहुत छोटी थी, जब तुम और पिताजी मंदिर जा रहे थे और तुम पे हमला हुआ तो रामु चाचा ने तुम लोगों की जान बचाने के लिए अपनी ही जान कवा थी रामु चाचा के मरने से पहले पिताजी ने एक वादा किया था रामु चाचा ने मरने से पहले तुम्हारी शादी अपने बेटे से करवाने का पिताजी से वचन लिया था पिता जी हमेशा बोला करते थे कि रामु चाचा ने वादा लेकर सुकून से तम तोड़ा था पिता जी ने मरने से पहले अप उनसे कुछ नहीं पूछा सिर्फ इतना ही कि क्या अप उनका वचन पूरा करेगा मैं फाइनल बोल दिया अब उन लोगों ने आजय को बच्पन से पढ़ाया है आज हूँ अमेरिका में मस्त पैसे कमारा है डॉक्टर बनके अगर तू उसके साथ शादी करके अमेरिका चली गई ना तो एकदम सेफ भाईया शादी इतनी जल्दी तू टेंशन मत ले शादी के बारे में तुझे अभ अब चली शुरू कर दें अलो अब उनको लगता है अपुजा का यहाराना सेफ नहीं है आज नहीं तो कल तो तुझे उससे शादी करनी है तो मैं कहता हूं कि तुझ जल्दी से आज आ जा और उससे शादी करके ले जा पिता जी ने रामु चाचा को वचन दिया था तू अ समझ गया ना शाबाज शेर का बच्चा है तू अरे क्या देख रहा है भाई फोरण जाकर पंडित को पकड़ कर ला मुरत निकलवाना है जी दादा अरे ओ लंबु देख भाई अपन लोग अनपड़ो जाहिल है शादी की सारी तैयारी तेरी देखरेक में होगी तू बोलू तू बोलेंगे तुम अभी छोटियो तुम्हे कुछ पता नहीं मैंने कह दिया ना फाइनल हमारी प्रॉब्लम से बड़ी तो इस बुढ़े की प्रॉब्लम है यह हमारे साथ रहेंगे तो किसी को शुक महीं होगा बताओ आगे क्या करना है विक्रब मत करो दुनिया चलो मुझे मुझे इस बात का पूरा यकीन है आज नहीं तो कल भाया हमारे प्यार को स्विकार कर लेंगे मानती हूं कि उन्हें गुसा आता है पर वो दिल के बहुत अच्छे हैं और मुझसे बहुत प्यार भी करते हैं अब तुम क्या सोच रहे हो कल्टी का टाइम सोच र तो बोल सकता है हां किसे बात कर रहा था हां गन कहां से आए बोल अब दिखता नहीं क्या आदा नहीं नहीं आदे आधा है कि अच्छा कर देख रहे हो जाओ जाके ढूंड़ा उसे कोई घर के बाहर नहीं जाएगा और नहीं कोई घर के अंदर आना चाहिए जब तक पूजा वापस ना जाए अगर एबात घर के बाहर निकली तो पूजा की जान को फत्रा होगा अंदर किदर जा रहा है काम कर निकली जा रहा हूं अच्छा आज चुट्टी है पड़ोसी की बीवी के साथ घूमो फिरो आश करो चुट्टी नीचे यह पगार कटेगी बगार बगार नी तिरी ना कटेगी एक बार बोला ला चुट्टी है तो चुट्टी है ऐसे कैसे अचाने चुट्टी ादीudhi कोई तो बजया होगी ज्यादा सवाल किये ना तो अमेशा की लिए छुट्टी कर दूगा दादा का मन के है तो छुटी देदी, जाए आसे, ठीक है, ए उपर का आ रहा है, भागे आसे, ए मास्टर, आर से ये अंदर आने वाले को चलता करना, ठीक है, अलो, कुछ पता चला, कहा है पूजा, एक माल पानी की फिकर मत कर, और किसी भी तरह पूजा वापस मिलनी चाहिए दादा, इंकम टेक्स रिटरन फाइल करना है, पहले ही बहुत देर हो चुकी है, आरे, कहीं भी जा, तीरत पचला जा, यहां नौकरी लगने से पहले ही मैं तीरुपती गया था, तभी तो नौकरी मिली, आरे, हरित द्वार जा, अमार नाज जा, कहीं भी जा, पूरी फैमि जल्दी, क्या बोलना चाता है चाचा, देखा कैसे एक तीर से दो निशाने लगाया है, पहला निशाना भाई से शादी के लिए चुटी ले लिए, दूसरा निशाना उसकी बहन की ब्या के लिए पैसे भी ले लिए, और तीसरा निशाना तेरे पिश्वारे में गुसा है तब हमारी बजाए लखडियां काटने लगते हैं वरना अब तक हम सब कुट्टों का खाना बन चुके होते हैं और वो देखो कैसे आंखे फाल कर देख रहा है बेशरम खाली हाथ लोट आया उपर वाले उठाले इसे वाह साला मर के भी हमका एक बात सिखा गया मारो या मरो कितना अच्छा लग रहा है तीरे स्थान पर आकर मन को शांती मिलती है आखर यहां लाने के लिए तेरा दिमाग कैसे चल गया है बत्ती जल जाएगी टाइटानिक इस होटल का नाम टाइटानिक नहीं चुटा टॉनिक होना चाहिए बनी रूम नोमर 106 की चाहिए अधनंगों बसानी भीक मागने पहले चले आपर लखो अभी पता चलेगा अंकल को हाट प्रोलम तो नहीं है अब एक कुछ नहीं है नहीं नमस्ते अहां मेरा भी पर ये शंकर नाता की बेन या क्या कर रही है वो कहना डैडी हम दोनों शादी करने वाले डैडी आपने देखा न आपका भविश्य कितना ओजवाल है अब तो हमें आशिरवात दे दो हाँ इसलिए यहां आले का प्लान किया अब यहां से भागने का कोई प्लान है तो वो भी मुझे बता दो अब दरना बंद भी करो और तुम लोग जाओ तयार होकर मंदिर पहु इसे भी दो मुझे डर लग रहा है डरो महत अपने पास और चिल ले रहे है यह ना है यह प्यार करने से पहले सोचना चाहिए था आप तो शादी भी हो गई अब जिन्देगी उचलते कूदते निकल जाएगी नहीं अब हम रहेंगे कहां सिंपल वापस जाने के बाद तो म मेरे जिगरी दोस्त कालिय के पास रहना क्योंकि इसकी अलावा इसका घर कोई नहीं जानता क्यों रहें कुछ दिन तुम्हारे भाई के साथ काम करूंगा फिर मौका देखकर छक्का मारूंगा और जॉब छोड़ दूगा फिर हम फॉरन फॉरन में सेटल हो जाएंगी और म हम अकल से मिलता है शकल से ने इन में सबने देखते रहें हैं अब कि अब बड़ें और लोगें Calendar कर अफ़ें बड़ेंऊ करते हैं बोगेंटर लोग बाली वीड़ें में बशेंển कर नंबर।ें बाली वाईट रियव में जब बेल ब убийत दोगें झातर भाली ओोगें दोगें दली हैं जूआ उूआ उनू भूआ उनूख उन कि उनू ढूआ किरान छब उनू ऐाव ठाया दो है एड है भूचिछ उनूच उनूट कुछ्या कुछ्या दूर्ओ कर दो कुछ्या राइब अलाइब अलाइब अला कि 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 fighting लिय कि लिय कि लिय कि नहाँ पुचर के अड़ बाओ कि अडिए आरग दो, या-ख रख हा-ख तू या-ख याख भो अज‬ अाई अज‬ अबग्द हम चुर Echo जा गब्राने के बाद नहीं, इनका कोई ज्यादा खुन नहीं निकला अब उनको शुरू से ही पता था, तु धोके बाज है, तूने क्या सोचा था, एक मशीन और बलून लगा कर बेवकूब बनाएगा, वो भी हमारे दादा को, दादा, नुकसन आपी का होगा ना, अब दादा को कैसे बेवकूब बनाएगा, और क्या प्लैंस है, और क्या स्कीम बेवी को भगाने के पीछे भी तेरा यहाँ था ना, और क्या चाहता है तू बताना, बताना, दादा, खर्चा पनी दे दिया इसको, यहां क्या क्या करने आया था, भूल गए दादा, आप इने फैमिली के साथ तीरत पर जाने को कहा था, दूर का बजट नहीं था, क्या, मंदर के आफसें फोल लगा, अगर भांडा भूडिया तो हमाई शादी नहीं हो पाईगी, क्यों भे, पैचाना क्या, भाई पैचान लिया, मुझे उनके नाम चाहिए, जिन लोगों ने कल दस बचे स्पेशल दरशन किये थे, लाइन पे रहो, लाइन पे हो जल्दी क्या नाम है, भाई, क्या लिखा है, समझ में नहीं आ रहा है, चीक से फड़, आप पढ़ रहा हुआ, संध्या, और तो कोई नहीं था ना, वाँ, नहीं, और कोई नहीं, तो फोन राग, मेरी बात सुनना, रायन, तेरे बेटे ने अपनी जान पर खेल कर मेरी बेहन पूज नहीं लोंगा, कितना देते भाई इसको अभी, सबसे जादा पका रहे, 11,000 रुपय, चार अजार जोड़ के राउंड फिगर कर दे आज से, आओ जी, खुप कराओ को इनको, पोल बेटा कौन था वो, बेटा भाई कुछ पूच रहा जवाब दे, बताओंगी तो आप क्या करेंगे, चांद से माट दरूगा साले को, फिर तो भूल जाईए, उससे कुछ नी करूगा तो बताओगी, मुझे आप भरोसनी, सॉरी, ताओ जी, चुप जाओ, नाटिये मत दादा, मैं पूछता हूँ, ठीक है, बताईए, क्या बात है, हाँ, हाँ, समझ गया, हाँ, बो बात नहीं करते, बतादो किसके साथ गई थी, आप चाहे मुझे डराए, फुसलाए, या फिर धंकाए, मैं नहीं बताओगी, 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 नहीं बताओग इसका मतलब आप उनके खर पे लोग इजर से ही नजर रखते हैं तुनों किसी पर विश्यकों तो उसे उठा कर मेरे पास लाओ फॉरान बेहन की लाइफ का सवाल है राजू बता मुझे तुने सब कुछ इतनी अच्छे तरह कैसे संभाल लिया वो रेजिस्टर वाला मेरा दोस्त है उसे मैंने सब बता दिया था इसलिए उसने पूजा का नाम ही नहीं लिया अबे चुबे नालायक देटा तुने कहा था विदेश जाकर तु आपे सेटल हो जाएगा अब जो भीवा उसे शंकर दादा और चोकनना हो जाएगा और तुझे आसपल भटकने तक दी देगा पापा ब्लड प्रेशर मद बढ़ाईए मैं हूना सोचूंगा कोच बबलु मुझे नहीं पता तु क्या सोचेगा पर ग्रह प्रवेश और सुहाग राद जल्दी करो सुहाग राद लिवर और गुंदा खाके तुरे दिमांग में भूसा भर गया है अब कोई सुहाग राद नहीं अवावस कि राद आएगी सिर्फ अभावस अरे बबलु शेंकर दादा की बहने फिल्म देखने तो तेरे सथ गई थी लेकिन भाग गए किसी और के साथ अब सब घुल्डे उसे ढूड रहे हैं मैं ही उसे ले गया था क्या हो अब मुनेम जी अब कुछा नहीं अपना काम करो शादी के बाद एक-धुसरे से दूर रहना मुश्किल होता है हादी कर ली तो भाग-गर क्या जोगिं कि लिए बठे है पर गयी तुमने क्या मुझे बड़े ससूर जी की चंपी करने बुलाए बात करनी थी हमारा प्लान फेल हो गया और हम पकड़े गए यह तो बहुत ही अच्छा हुआ अब मुझे पता चला कि तुमारी जान को कितना खत्रा है तुम यहीं सबसे ज़्यादा सेफ हो हमारी प्राब्लम कैसे सॉल्व होगी हमें अपनी प्राब्लम से डर कर भागना नहीं है बलकि प्राब्लम को भगाना है हमारी उस प्राब्लम का क्या कौन सी प्राब्लम वही जो शादी के बाद होती है सु हाग रात मैंने आंटी से बात की और उन्होंने कहा कि इस अफ्ते अच्छा है वह सास बार में अच्छी जमरेगे आropol को च्रा हो पर बें जा राँ अंकल जडना फोन दे ना फोन का क्या करोगी अलो कार्बोरेटर बोल रहाएं कार्बोरेटर नहीं ये, कॉर्पोरेटर बोल, कार्पोरेटर गाड़ी में होता है, अल्लू से फोन बल्लू को दे? हाँ, हाँ, देता हूँ भाई, साले साहब बात कीजिए ये बल्लू, तेरे बेटे की गलती के लिए शंकर दादा ने उसे मारा पर लड़की ने क्या क्या है, उसकी जान के पिशे क्यों पढ़ाए तू? असली मर्द का बच्चा है तो, सीधे शंकर दादा से पंगा ले ना? ए, तू कौन होता रहे मुझे सिखाने वाला? शंकर से तो मैं बदला लूँगा ही, उसकी बेहन को मारूँगा और तब जाकर दम लूँगा अगर तुझ में दम है, डेरिंग है, तो ये सारी बाते शंकर दादा को फोन करके अभी बता दे ये क्या किया, मेरे फोन से फोन किया, अगली बार धमकी देने के लिए अपना फोन इस्तवाल करना, मेरे फोन मुझे दे दो और मुझे माप कर दो, नमबर चेंज कर दे ला, मुझे मुझे सुनना, बिल भी मुझे भरना पड़ेगा फोगट में पंगा लिया है तुन्हें, तेरा नाम निशान मिटा दूँगा मैं, और ये फाइनल है, सुना तुन्हे, शंकर दा फोन पे कैसे चिला रहे हैं, इसलिए तो मैंने फोन किया था, बैलेंस है ना फोन देना जरा, मैंने दूँगा, अरे घर पे फोन करना है, पत अरे खोली खालो, बस करो, ये टैबलेट लंच ब्रेक में मत खाओ, गोली ने खाऊंगो तो लंच तक जिंदा ने रहूंगा, पहले ताला लगालू, अब क्या होगा मेरा उपरवाला ही जाने, अब अब तुम यह क्या कर रहे हो, अरे, क्या कर रहे हो तुम, भाईया ने देख लिए तो जान ले लेंगे, सुभे तुम ही तो उतावली हो रही थी, अब मना क्यों कर रहे हो, ऐसे सुहागरात कब होगी, सुहागरात, दिमाग खराब है तुमारा, दिमाग होता तो शादी क्यों क तो भाईया कहेंगे शादी कर लिये, तो अब जाकर सुहाग रात मना लो, मौर मौर के हम दोनों की चटनी बना देंगे, हट्टू! सही कहा, तो मुझे पर्मिशन लनी पड़ेगी, हम, वन मिने, इसे फून कर रहे हो, तुमारे भाई को, इस शंकर दादा दिस, बबलू यार, यार, शिस्टर इन फिर, फॉलिंग टियर, पुट यर गटी इन फिफ्द गियर, फास फास काम यार, वित ग्लास ओफ, छोड़ूगा नहीं, छोड़ जाए, इधर काई को आया, ये पुछी की कैसे आया, ज्यादा शान पट्टी की, तो काट कर फेंक देगा तरको, आप मुझे गलत समझ रहे हैं दादा, मैंने ही आपको फोन किया था, उस वाले फोन से, हाँ भाईया, दादा, मैं तो एक क्यों बेबी, सामने से सौ दुश्मन आएंगे, तो आप अकिल उनसे निपट लेंगे, ये मैं जानता हूँ, लेकिन कोई छुपकर आतर ठोक के जाएगा तब क्या, आपकी पूरी पल्टन दी बाहर, किसी नहीं मुझे रोका क्या, ये तो मैंने आपको बताया लोचा है, वरना ये लोग तो खा पीकर यहां सो रहे थे, तभी पेट बाहरा रहा है, दादा, बेबी पे पहले भी हमला हो चुका है, हमें साउधानी बरत नी होगे, कोई प्लैन है तो बोल, मेरे पास एक धासू आइडिया है, अगर आप पुछेंगे तो मैं बता दूँगा, बोलन है, तुम दो का रहे हो, इतरी रुगो, आगे मत बढ़ना, हम इस गाड़ी में नहीं जाएंगे, हमें आराम नहीं चाहिए, हमें सुरक्षा चाहिए, चली मेरे साथ, ठीक, कितनी ओवर रैटिंग करते हूँ, आगे रोब देना, हम रिक्षा में जाएंगे, अच्छा ये सब छोड़ो, तुम रसोय से जाकर मीटा ले आओ, जल्दी जाओ, ये बागवान, ये सब क्यो जवा कर रही हो, शंकर दादा के सामने, तुम कैसे पुजा करोगी, बबलू कुछ न कुछ कर लेगा, मुझे फि वहीं रुख जाएए, माँ ये सब जरूरी है, क्या ही, संध्या, आर्ती की ठाली लाना, जला इसे, क्या जरूरत है इस सब की, बिल्कुल है, आपकी बेहन पहली बार हमारे घर आई है, अपना दाहिना पैर आगे करके अंदर आओ, या ना रायन चुपचा बैटे हो, अरे नहीं खत्रे की बात नहीं है, मैं बस सोच रहा था कि आप इतनी रात के इस गरीब की घर बना रहे हैं, ये सब तुवारे बेटे का कमाल है भाई, सुनी भाबी, आपन पुजा के सिर्फ भाई नहीं, सब कुछ है, कभी सोचा नहीं था कि शादी से पहले उसे किसी दूसरे के घर में भेचूंगा, मैं उसे पहली बार आप किया छोड़ रहा हूं, बस चार दिन के लिए उसे समाल लीजी, दाई ने पैर से हमारे घर में कदम रखा है, अब पुजा मेरी बेटी हो गई, आप फिक्र मत करो, बबलू है न यहां, अब उनका बहुत वरोसा है इसके उ चल निकलता है, चल बाई, अलिए दादा, आटो वेटिंग, मिलते है ना रायन, दादा आप और आटो में, तेरे बेटे का दिमाग है, तू क्या सोच रहा है भाई, मोरत निकालू क्या, चल बाई, ठीक है, मुझे तो यह लगा था तू गलती है मेरी, लेकिन तू अलग ही एक बात तो है, तुम्हारा सेंस ओफ यूमर और दिमाग, तो नहीं अच्छे, यह सब तुम्हारे प्यार का कमाल है, वो तो है, अब असली काम कब करना है, कौन सा काम, अरे हमारी सुहाग रात और क्या, इतनी बड़ी चीज इतनी आसानी से नहीं करने वाला हूँ, शंकर सादा के आशिरवाद के बाद ही मैं ये काम करूँगा, बहुत अच्छे, ये तो बहुत अच्छी बात है, पर मुझी तुम्हें किस करने का बहुत मन कर रहा है, क्या इसके लिए भाया की परमिशन लेनी पड़ेगी? लेनी, मुझे लगता है ये काम हम बिना परमिशन के क सकते हैं, ये क्या, तुम अभी तैयार नहीं हुई, जल्दी तैयार हो जाओ, बूलू ना, पुझा को कही नहीं जाना, वो यही हमारे साथ रहना चाहती है, कुछ दिन और इंदजार करो, तुम्हें यहीं आना है, समझो ना बबलू, उसे कुछ दिन और यहां रहने दे, म अब उन बहन को कुछ दिनों के लिए यहां छोड़ के गया था, लेकिन लगता है आप लोगोंने उसे दिल में जगे दे दी, पुझा, चलो अब इन्हें और तकलीफ देना ठीक नहीं होगा, अरे, इसमें तकलीफ की क्या बात है, पुझा के आने से रौनक हो गई है, उसे कुछ दिन यहां और रहने दीजे, शादी के बाद तो यह दूसरे के घर चली ही जाएगी, कुछी दिन तो बचे हैं इसकी शादी में, अब तो इसे मेरे पास रहने दीजे, अब उनसे दूर चली गई तो मैं जल्दी इस से मिल नहीं पाऊंगा, नमस्ते बादी, चल पूझाएगा नाम नरायन शास्त्री, फ्लैट नमबर 11, फ्लैट नमबर 326, जोरबाजार, मुंबई बाद बाद बाहर निकलो, और उसे क्या काम है, काम चलना है, वो हर चीज में, उंगली कर रहा है, हम उसके उंगली कर देंगे, हम उसका पैर भी कर देंगे, इतना ही नहीं वो हर चीज़ बे अपना सर भी डाल रहा है ज्यादा बगवास की तो पोलीस बे कंप्लेन करतेंगे अपाँ और भाँ है अपाँ है अपाँ अँगू और रहुटू ताओ यई जिर खड़ आव खड़ खड़ जाओ रह जाँ पर रह कला भुव हुष्पम झाओं एक हुष्पम बबलू चाहिए तेरे को तेरे ने ने बबलू चाहिए यह काखना मातरो हाँ मैं ही हूँ पॉल्वू पॉल्ट लेगे अंगली चाहिए मेरी और किसे मेरी उंगली चाहिए यह था क्या यह यह कॉंसा चाहिए यह वाला यह वाला हाँ इसी पैसी मारेगा अब मार तुझे मेरा सर चालिए? ने, ने, लेने तो आया था ना? ने, जरूद नहीं है. चर्मा मत, मैं देता हूँ, ले, ले. मुझे जबरदसी लेने की हादत नहीं है. तुन नहीं भी लेगा ना, तो भी इस बार मैं तुझे दूँगा. ऐसा? वो है किधर? इधार. सीधे अपने ससुराल में चला रहा है, क्या, कौन है तू? अपन अपना इंट्रोडक्शन तभी देगा, जब तू बताएगा कि तू कौन है? कार्बोरेटर. क्या बोला? कार्बोरेटर. माल डाला? घलत. कार्बोरेटर नहीं, कॉर्पोरेटर. कार्बोरेटर की ज़रुवत कार को उती है, और कॉर्पोरेटर की पब्ली को. फिर से बोल. कार, कार्बोरेटर, मेरी गदर. तुने हमरे आदमे प्याहत उठाया? कान है रहे तू? अब तक पुजा की हिफाज़त की जिम्मेदारी सिर्फ शंकर की थी. अब उसमें मेरा भी नाम जोड़ ले. शंकर दादा के पास ताकत है, तो मेरे पास दिमाग है. तुन क्या कर रहे हो, कॉर्पोरेटर? पानी मांगने आया, तो मुझे मार रहा है? साले साहब, ये टापिक बदल रहा है. मैं ऐसा क्यों करूँगा? यहाँ ये मेरे साहब, जरा वहाँ देखिए. ज्यादा बोलोगे तो मटके सर पर फूटेंगे. प्यारे भाईयों और उनकी बैनों, मैंने हमारी पानी की समस्या, हमारे कॉर्पोरेटर और उनके साले को समझा दिये. और उन्होंने वदा किया है, कि एक हफ़ते के अंदर पानी की सारी समस्या, ये खुद सूझाएंगे. जिल्दा बोलोगे न तरको, ताकत से जादा, भीजा, भीजे की जरुरत होती है. अब एक बार भी अगर पूजा की तरफ या मेरे परिवार की तरफ आख उठा कर देखा तो तेरी बाल की दुकान के साथ तेरा भेजा भी काट डालूँगा पंगा नाले दादा इन पेपर्स पर साइन चाहिए कल इंकम टेक्स रिटन फाइल करनी है और लंबू जी दादा तुने आप उनके बहन से उस चोकर के बारे में बात की क्या किसके बारे में कमीला जो से लेकर गया था मैं सिर्फ अपना काम करता हूँ किसी के निजी मामले में दखल नहीं देता अंकल से पूछ लीजे उप उनका पूरा भेजा हिल गया है मिल जाए तो छोड़ूँगा नहीं उसे एक ही इंसान जानता है कि वो लंबा दिखता है, छोटा दिखता है, मोटा दिखता है, दुबला दिखता है, कैसा दिखता है कौन है वो? उसे खुद ही देख ले दादा, यह यह वो नमस्ते दादा पर लाने में प्रॉब्लम होगी यह मुझे नहीं मैं इसको लेके आया तरी क्या रहे लड़का लाया के कोई पहाडी चुवा ढूंड के निकाला है नाम क्या छोटो सुबरमशन्यम टेंडवा निकार मुंबई का यंचन्ही का जौब अचलाओ का या इडली डूसा दोनोंसे पट बरता है अफोन अस लड़के के बारे म्ता रहा है तुझे उनली डोसा अपटा रहा है तुझे एनाम क्यों दिया मैं क्यों दिय अबे मैं उस लड़के के बारे में पूछ रहा हूँ जो इसके साथ था तू पैचान लेगा की नहीं सो लोगों के बीच में भी पैचान लूँगा इतना अच्छा दिमाग है तेरा दिमाग की बात मत करो उसने मुझे बेवकुप बनाया सो रुपे के लिए सिर्फ सो रुपे के लिए दादा छोड़ूंगा नहीं एक बास सामने आजाए सब लोग लाइन लगाओ देख मैं अपने सारे लोगों को यहाँ पे खड़ा करता हूँ तुझे उन में से उस लड़के को पैचानना है समझा सब लोग लाइन में खड़े हो जाओ चलो लाइन लगाओ लाइन लगाओ दादा ने बोला है लाइन लगाओ यह तेरे को इंविटेशन भेजू क्या हम लोग खड़े होंगे तो अच्छा नहीं लगीगा लंबू दूसरों को बुरा लेगेगा इसलिए मुनीम और तुम दोनों खड़े हो जाओ लाइन में नना यह बिल्कुल भी नहीं है हाँ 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 आँ ए ंदिश कर hat हुआ अयज है लगा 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 लोगा लगा लगा तूबीदीरी रएगा कुछदिन वो इधर कहीं भी देखे तो आप उनको बताने का इसके रहने का इंद आजाम करो एधर रखना अब गोली नहीं खाऊंगा तो तो मैं टेंशन से मर जाऊंगा टेंशन तो मुझे लेना चाहिए तुम क्यों गोली पे गोली खाये जा रहे हो अगर उस बच्ची ने तुम्हें आपने बार्ण बन оружा करता है तो मुझे ऐसा लग रहा है कि तुम्हें दुख रहा है कि उसने क्यों नहीं बत्दाया मेरी बार मैहसा तुम्हें पता है मैं तुम्हें। कितना प्यार करता हूँ, अपना बेटा समझता था हाई हाई छोटे थैंक्स यार थैंक्स वैंस, कुछ नहीं अपना सो रुपया देदो सिर्फ सो यहले, तो सो रुपय रग बहुत है अपने पास आशकर तो तो मास्टर, तुने बाहर धूट किसले बोला? सो रुपय डूप जाते, वैसे भी होटल दे डूब ही चुका है अब क्या है ना अंकल, दादा ने मुझक कोई ही पर रहने को बोला इसले में फ्री में खाऊंगा पिऊंगा इसले दिल पर पथर रखे, मैंने ये फैसला लिया ए तेरशा ने, किसी दिन तो बतानी पड़ेगा उस वक्त तु क्या जवाब देगा बोल मैं बोलूँगा तुई लड़की को होटल में लेकर आया था लगे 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 तुमने देखा, तुम्हारे जनम दिन के तयारी इतने जोरशोर से चल रही है आपने खाया तुम्हारे भाया से पहले कैसे खालू भाया ने नहीं खाया, तो क्या हुआ शादी के बाद तुम्हें पता चल जाएगा कौन है वो क्या सोच कि ऐसा किया उन्हें पता चल गया तो वो तुम्हारी जान ले लेंगे जीने के लिए तो हर कोई लड़ता है लेकिन मैं अपने प्यार को जिंदा रखने के लिए लड़ रहा हूं ऐसे डायलोग फिल्मों में अच्छे लगते हैं और मेरे पते फिल्म नह लेकिन है मैं तुम दोनों को आशिरवाद तो दे सकती हूं लेकिन मैं अपने पती को नहीं समझा सकती आपका आशिरवाद ही काफी है जब तक उन्हें खुद ना पता चले आप उनको ये मत बताना कि हमने शादी कर ली है लंबू क्या हो रहा है वहां कुछ नहीं दादा कुछ नहीं जी हम पूजा के जरम दिन के बारे में कुछ बात कर रहे थे इसको बोल तैयारी जबरदस्त होनी चाहिए मेरा विश्वास कीजिए दादा आप जैसा चाते वैसा ही होगा परोसा है मेरे को रड़का बहुत तेज है चलना जख्या खुश रहो ताओ जी गुस्ता मत हुए अजय के आने की खबर नहीं दी क्यूंकि वो सबको सर्प्राइज देना चाहता था कहीं का प्रेसिडेंट है जो सब सर्प्राइज होंगे जाय एक यह बबलू है हमारे पासी काम करता है विएक बापो हमारे बहुत अछे दोस्त है इसने दो बार जान पर खेल कर पूजा को बचा लेंग Ten और बहुत फिरावाद की विर्यानी तला हुआ पाया भेजा मसाला अरे बापरे, अगर मैंने ये सब खाया तो भूख ही नहीं, मैं भी मर जाओंगा क्या रहे लंबू, बत्ती नहीं जली क्या जली न, आप बोले तो हसू कम बोल, तुम खाना खाके रेस्ट करो, शाम को दावत है मेरा बर्दे तो अजे को भी याद था, वो मेरे लिए गिफ्ट भी लेकर आया तुम मेरे पती हो, फिर भी मुझे कुछ नहीं देते अरे वो तुम्हे पटाना चाहता, इसलिए गिफ्ट दे रहा है मेरी तो तुम से शादी हो गई है, गिफ्ट दू ना दू, क्या फरक पड़ता है जो करना बन करो, मुझे गिफ्ट चाहिए बस गिफ्ट देने का मज़ा तो तभी आता है, जब वो एक सर्प्राइज हो अच्छा तो मुझे सर्प्राइज कब मिलने माला है? शाम को पाठी में शाम तक इंतिजार करना पड़ेगा हाँ, हाँ मुझे चाहे कितने ही गिफ्ट क्यों ना मिले पर मुझे तुम्हारे गिफ्ट का इंतिजार रहेगा ज़रूर मेरी जाम कितनी बहुत उनों कुछ को है समझ में नहीं आता तुमको, मैं किसके लिए काम करता हूँ, अरे वो बहुती अच्छे इंसान है, बहुती महान है, अब मेरी बात सो, जी दादा, किस से बात कर रहा था फोन पे? पूजा के आशिक को पकड़ने का हमें एक मुखा मिला है कैसे? ओ, कमीना आज पूजा की बर्डे पार्टी में उसे किफ्ट देने आने वाला है मैंने फोन पे सुना मेरे को पता नहीं तू क्या करेगा पर उस डेड़ फुटिये की मदद से उस कमीने को पकड़ कर तू मेरे पास लाएगा अजे को भी खिलाओ भई अजे को भी खिलाओ भई हाई भाबी अरे केक कहां गया? नीचे है कुछ तो गडबड ज़रूर है क्या मुनीम जी सुके सुके अरे आज अपन की बहन का बड़े है दरू पीओ चिकन काओ क्या ये गास फूस खा रहे हो चलो गलातर करो नहीं दादा पीने के बाद मैं कंट्रोल में ने रहता उपर का डिपार्टमेंट मेरा खसक जाता है मतलब तू किसी का मर्डर भी कर सकता है हाद आदा शायद भो भी सकता है आज तू पीएगा और जो मर्जी ये करेगा यहां तक कि किसी का मर्डर भी कर देगा तो कोई कुछ नहीं बोलेगा मुनीम पूरा मजा लेगा, कोई बीच में नहीं आएगा, तू पीना याँ पीक टली हो जा हाइ, पुजा स्क्वीज मी यह लोग इतनी जादा क्यो पी रहे हैं मैंने तो कभी शराप को हाथ नहीं लगाया मुझे पसंद नहीं लेकिन मुझे तो पसंद है यह रोस पीती हूं वो बी, on the rocks I have no problem drinking, I love it and if you don't mind can I go and take a shot यह जदी चला यह अपना तुम लोग यह क्या कर रहे हैं? बबलु नहीं बुलाया है बोल तो यह जैसे बबलु घर का दामाद है यह पीने अए यहाँ पार्टी और उसी में बुलाया है क्यों हो गया? हम लग तो टाइम पे आया थे वो कुर्ते वाले ने लेट कर दिया यह कहा उसने? उसने कहा कि खाना मिल जाएगा बरतन साफ करने पड़ेंगे हम दोनों को उसकी तो बरतन उससे साफ करवाएंगे चल रहे है अज तो बढ़िया उसको इतने अच्छे अंसान को उसने गुलाम किसे बोला? सर उसकुर्ते वाले की नजर आपके बड़ी बेटी पर है उसने कहा वो आपकी बेटी को आमीर खान की तरफ खंडाला ले जाएगा और प्यार की चिक्की खिलाएगा और आस्ते में छोड़ देगा उससे में मारना मत स्टॉप जरब बो तो लिया देना ये लीजे सर जल्दी दे अंकल पूरी रात बाखी है तो मिला लीजे सर तुछुप कर बोला ना वुब बन कर बाबलू ये तुम लोग के लिए सर है क्या रहे तुने इन लोग को बैठने के लिए बुला कुछ पूछा मैंने अब गोर क्या रहा है मैं डर गिया मैं डर गिया दर के मारे मेरे कीली हो गई ममी ममी मुझे बचाओ आज़ इन अकल कुछ भी करे बोहने कुछ नहीं काईगा मत इस आंकल कुछ भी करे तो उन्हें कुछ नहीं कहेगा आजे खलाश होंगे, समझो अरमपी यह सर ठग गे होंगे ओवर्डोस, ओवर्डोस के बाद ऐसा ही बात नहीं सर सॉर्ड यह सर चल टारूले क्या इतना पिएंगे तो हफते भर नहीं होतरेगी तो मुझे सिखाता है यह ले मेटा, बैक बना यह जल्दे, चली देड़ा यह चल प्यार देबा, यह सुना के, चल चल बाँ मुझे उसर, गुस्ताइस पे थूख दो और पार्टी का मजा लो सर सॉरी मैं तो भूली गया तो कि हाँ पार्टी चल रही है ए खजूर, सुनाय के तो बहुत अच्छा डांस करता है देखना है आपको आज इसका डांस देखे तो मेरा दिल तूड़िया सर अखिर यह कर क्या रहा है सर इससे अच्छा डांस तो गली के बच्चे करतें सर एक हजूर, यह सर बच्चो को डांस करती हूँ देखा छोटे छोटे बच्चे इतने छोटे होकर भी वो तुस्से अच्छा डांस करते तुस्य सर केंड़ जशना चला था मैं अच्छा डांस कर रहा था चुपकर, तुझसे जितना कहा जाए, उतना ही कर, थुमके लगाव ठीक है Mark. इसका गटिया डांस देखकर राकिष उशं के फैंस का सभा घुम जाया सर राकिष उशं के फैंश लेकिन वो तो डरेक्टर और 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 यदा पनाव रचा तेरे दुख पोचा अगर फैंस को दुखुआ हा तो प्रोग्राम कैंसल चलता हूँ ए रुक्रे, बैंस ने डान्स के लिए स्पेशल तेयारी किया, अब इसके ओपर ठुमके लगा, जूते उतारे, जूते उतार के इस पर डान्स करो, आपको चड़ गई है मास्टर, इस पर डान्स करूँगा तो लंगडा हो जाऊँगा ना, खाली एक बार नाच के उतर जाना या मास्टर, इस पर कील लगिये, आप नाच के दिखाओ, वाद में मैं आचता हूँ, एक पोटल जै जाकर दा, तकले दा, मास्टर मेरे पीछे पड़ा है, अप आगे आजाओ, उसको ज़रगी है थेखल, मुझी सिस्टर को कैसे तकला मैं आगा करूँ, बचाओ दा, मैं वे ओर्ट ने तरह पोड़ी तकर दोन्हें मेरा बाव सुखी रोटी कांठे कांठे पर पोजगा और तूसे नाचानी पहेंगे उसे पैसे की तकति ता पैसे में और मेरे पापको टोलेट करने तका टाइम नहीं देता था अरे लंबू जी दादा खाना खाया तुने आपसे पहले कैसे खा लेता है अब उनके बाद जरा ध्यान से सुना आज उस लड़के को छोड़ने का नहीं है आते ही पकड़के ठीटवा दोबा दूगा जाए जवानो भाई ठीक से खाओ ए चंग मंगो वहां देखो बिर्यानी कि नहीं है अब अधिशली कि नहीं जब बुलू तब आउन करना जिल्दी करो क्या करो लाइगा जाएगी जब तक में बोलूगा चलो नहीं होगी तैक्यों मेरा भाई-बाई किफ्ट कोई देख लेगा अंधेरे में कौन सा अंधा देख पाएगा चलो दो मेरे होट भी को यह जन्रेटर में पेट्रोल क्यूनी तलवाया है क्या हुआ अजय क्या हुआ अप उनके बहन को बोलते क्यों नहीं बोलो दादा वो वो पेगनेंट है वो मा बनने वाली है नहीं ऐसा कभी नहीं हो सकता मेरी पूझा ऐसा नहीं कर सकती आप टेंशन मत लेजिए मैं उससे शादी के लिए अभी तैयार हूँ पिताजी ने जो रामु चाचा को वचन दिया था उसके लिए तुम्हारी शादी में पूझा के साथ करवा रहा था तुम्हें दोखा दे करने के लिए नहीं खूल अप उनके पहन ने किया इसलिए तुमको नहीं आचा है अब उनको मिली चाहिए तुम्हें क अच्छे इंसान हो जाओ वापस चिले जाओ तुमने इनके प्यार के लिए अपनी शादी के कुर्बानी दे दी बहुत बड़ा दिल है तुम्हारा मैं तुम्हारे भाईया की बहुत इज़द करता हूँ पर बता है मैंने उनसे जूट क्यों बोला क्योंकि मुझे तुम दोनों की जोड़ी बहुत जादा अच्छी क्वे चुम्हार कानव म Your, ह सुएल करस प्यूणोंक कीban दो अचिना चुम्हारा ओिसोग이 अर्पीन की चृतना वेक प्यूद। क की बदितना की बदूशनी आटना की सुएली परत aoी पती दो कि मैचा लोग मेचा इंदाथ कुना नोग कि अपर का अपर क्विए जाए तू रुक जाहिए तो अपने भाइय का गुश्च जाती है वो तुछे भी मार देलिए चुप हो जाए नहीं भाया नहीं पुच्ण रुखचा ये नाना मैं आपके हाद छोड़ता हूँ मैं आपके पैर पढ़ता हूँ नाना अंसमझ तुसे बाफ कर दीजें नाना ए नरायन इसकी जान प्यारी है तो ले जा मेरी नजरों के सामने से पूजा तो क्यों आसो वहार रही इसमें उसकी कोई गंदी नहीं थी मैं मैं ही उसे परेशान कर रही थी और यह सब बचानक हो गया उसने जान पूछ कर कुछ नहीं किया भया दादा हमें मंदिर जाना चाहिए आपने जो पूजा बेबी के लिए मनत मांगी थी उससे उतारने पूछ मैं पूछ पूछ पादा बेपल आपर बेपल्स वर लुग धर लोग बार लो खगारा किल दो वर लुग उता है आपको के बास वलत शंकर यह बहुत इमानदार और वफादार भी है और वफादारी की कीमत भी होती है हर बाप इस दुनिया में अपने बच्चों के खातिर जीता है पर हम जी रहे हैं तो पस तोहरा खातिर है ले आओ का है ले बंगानों सारी का भए या बाइए बाइए भए या भए या आओ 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 हाओ हाओ आओ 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 भाईया भाईया कि भरिंग कि फरे इनकि भीम किस भूंवर और फिए रम जया पहाहा जही जहे पहाहा कि पडनरो और ख 对 पबूง जह सनक है लूंवर बस्टी स Inkken कि फास्ट बहे हाएँ पो मि उसे पगिया कि और खडत है बे बहे बहे झासर बहे उहे बहे है बाईया बाईया इधर दो पता है हम तुको पकड़ने के बाद भी तो हर जान काहे बख्ष दिये अगर तुझे अपने बेटे की मौत का बतला लेना है तो आप उन से ले आप उना जाएगा तेरे पास पर आप उनकी बेहन को कुछ बत करना हम भी इसी तरह गिड़ गिड़ाएं से याद है और तुने हमरी बात भी मानी थी चोड़े मेरी बेहन को काहे का हुआ तो कब बहुत तकलीफ हो रही है नहीं चड़ूँगा भीक मांग ए बल्लू बात सुना बनकी और किड़ किड़ा पर हमका तोहरा पर दया नहीं आएगी देख बल्लू तुझे जो कर रहा है अप उनके साधर पुझा मेजा पुझा बेटा पुझा अम एक राकर नस काट दिये हैं अब वो तड़प तड़पके धीरे धीरे मरेगी जैसे जैसे इक मोबाइल के बैटरी डाउन होगी तरह पहिन कभी धीरे धीरे जिन्दगी खत् पुझा बेटा बेटा कुछ नहीं रहे कोड़ा कौन बताएगा काँ वो एक बर मुझे बात करने दो उससे नहीं पता वो कहा है मुझे बात तो करने दो कर है अलो पुझा अमलो मेरे हाध से खून निकल रहा Water परो मत, शांत हो जा, टेंशन मत लो ये बताओ तुम्हारे आसपस क्या है, बाहर से आवाज आ रहा है, यहां अंदर कुछ लोहे के होट्ज हैं, और कुछ, और कुछ क्या पूजा, और यहां, एक एलेक्ट्रिक पल्ब है, आप बता सकते हैं, बिजली कहां से सपला होती है, पुजा के पास मुबाइल है, अगर हम इन छे स्टेशन के पावर सप्लाइ को आन उफ करेंगे तो पता चल जाएगा कि पुजा कहा है पुजा, फोन अन रखना पावर आफ करने को बोल आफ, बल पॉफ हुआ? नहीं दूसरा दाबा आफ उफ हुआ, पुजा? नहीं सार, हमने सारे बटन ऊफ कर दीयें सार चलो जी सार आफ करने को बोल उसको आफ कुछ हुआ, पुजा? नहीं आफ आफ आओ पर सार पुजा फोन चल आहा भैस सार वही बटनन आउन करना नहीं पुझा पती जली काप्रा अब कैसे पता चलेगा कि काप्रा में कहा ये तो बहुत आसान है सर काप्रा की हर सड़क पर एक ट्रांसफोर्मर होगा उसे आउन अफ करके देखेंगे तो तो हमें उसका एड्रेस पता चली जाएगा पबलू पुझा को ढूंडो अजाएएएएएगे ल시ricular लुझान अजाएग भाइए लुझा फजू में उसे होगा披िखनी जाएएएएएएगَ लय्यिदा फदे़वा इएएएएएएएएएएएएएएएएएआ अआएएएएएस yours लो लोकी्स्वझान षुझान झाँ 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 झा कर देек पतल संध अज़ संध कर दो कर दे पस हो का जाँ लुटा है वहाई है वहाई है वहाई है वहाई है वहाई प्रियमूट के इस दो इस दो आपको मेरी कसम भाया, मेरी कसम, मैं नहीं चाहती कि मेरी वज़ा से किसी की जान जाए, छोड़ दीजे भाया, भाया, शात हो जाए, मेरे लिए, प्लीज भाया, मेरी बहन ने तुझे माफ किया, इसलिए तू पच गया, आइन्दा इसके साये से भी दूर रहना, अरे ताउ जी थोड़ा शांद रहा, उमें बात करने दो, ताउ जी, मुझे बटा, अब तो बताओ लड़का कौन है, उस लड़के की बार में मुझे कुछ मत पूछे भाया, क्यों? मेरी जान इतनी बार खतर में पड़ी, फिर भी वो बिवकुफ मुझे एक बार बचाने नहीं आया, तेरे साथ भी सेम टू सेम हो गया, आपके साथ भी ऐसे ही लफड़ा हुआ, आरे मेरे लफड़े की बात छोड़, तुने अपनी जान की बाजी लगा के आप उनकी बहन को कई बार बचाया है, आप उन सोच रहा था कि तेरा एक कर्स कैसे चुगाया तो आप उनको दादी क बात याद आगई, वो अब उनको बोलती थी, एक लड़की की शादी उसी से होनी चाहिए, जो उस लड़की की रक्षा करने के काविलो, और वो तुझ में है, लंबू, बोल अप उनको साला पनाएगा, साला हा, अरे लंबू, अब उनको बहुत मजा आएगा जब घर में तुम दोनों के इंगलिश में बात करते हुए देखे का मैं, क्या बोलता है, यह उपर देखे क्या सोच रहा है, राम जी का आदेश, हनुमान जी, सोनिया का आदेश, मनमोन सिंग, अराग का आदेश, गभलू, भला टाल कैसे सकता है, तेर क्या खेल कटम, अंग्रे जी है, वो दिन अजय बोला था कि पूजा तीन महीने की प्रेगनेंट है, उस हिसाब से तेरा महीने हो चुके है, साथ महीने में बच्चा होते सुना है, लेकिन यह तो तेरा महीने हो गए, शंकर दा इतने टेंशन में क्यों बैढ़े है, नारान अंकल, आपको कुछ आइडिय है, तेरा महीने में क्या होता है, लड़का या लड़की, जन्रल नॉलेज के लिए पूछ रहा हूँ, है, हिद्रा, तु घर के काने होने के वतार है, तेखा कि नहीं मेरे भांजे को एकदम बदरीनाथ पहलवान की तरह दिखता है, यह बदरीनाथ किस खेत की मुली है, कुल फैसा है निशान?